नमस्कार साथियों दोस्तों उत्तर प्रदेश की जो पुलिस भरती है उससे लेकर एक अपडेट बहुत ही ज़्यादा वाईरिल हो रही है तो देखिए सामने आप लोग देख पा रहें उत्तर प्रदेश पुलिस भरती को आयोक से मिली हरी जंडी दिसम्बर से आवेदन सुरू इसमें ये बतायजार आएगी 27,400 पदों पर जो भरती आएगी उसके लिए जो प्रिकरिया है दिसम्बर के दुतिय सब्दा में सुरू हो जाएगी देखे कितनी सचाई है इस ख़वर में ये तो राम ही मालिक है मुझे नहीं लगता कि इस प्रिकार की जो न्यूज है वो न्यूज पेपर में आ सकती है इतना जादा हिंदी लिखा हुआ और इतना जादा इंगलिस लिखा हुआ एक साथ नहीं आ जा सकता एक साथ नहीं आए सकता क्योंकि हिंदी में ही जया तर उत्तर प्रदेश की जो भरती होती है उससे संबंदित सूचना आती है हम पर देखिए अंग्रीची कितना लिखा हुआ है दूसरी चीज ये किसी भी तौड से न्यूस पेपर में आया हुआ नहीं लगता तो कहने का मतलब ये है ये किसी एडिटर ने जाल गुना है एडिटर ने चाल रची है दिसमर का दूसरा सब्ता बताया जा रहा है कि आवे दिन की प्रिक्रिया स्टार्ट हो जाएगी देखिए इस ख़वर को हम एक तरीके से फेक इस टाइप से भी कह सकते है कि उत्तर प्रदेश का आप लोग को बता होगा कि कोई भी भरतिया है उसके 15 दिन पहले सूचन आ जाती है तो ये क्या है मसला कि जो एक साथ दूसरे सब्ता से आविदन सुरू हो जाएंगी ये तो गलत है क्यों क्यों क्योंकि अगर दिसम्मर के दूसरे सब्ता से आविदन सुरू होते तो अब तक कोई न कोई सूचन आ गई होते यहां पर देकि उत्तर प्रदेश पुलिस विभागने उत्तर प्रदेश पुलिस हैं उपनोती बोर्ड के माध्यम से उत्तर प्रदेश राज्य के दस्वी बारवी पास हौनहार महिलावापुरूस अफ्यरतियों के लिए 27,400 गलत है क्योंकि दस्वी तो योगता इसमें मांगी नहीं जाती बार भी मांगी जाती है तो कहा एक मतलब यह है कि यह जो ख़वर है यह किसी एडिटर ने जो है मतलब एडिट करके डाली है आपकी भावनाओं के साथ खिलवार करने के लिए मैं जाना समय आप लोग का नहीं लेकिन यह ख़वर फेक है यह निराधार ख़वर है इसका कोई आधार नहीं है इस पर आप लोग मिलिम ना करें जो आब दिन की फिक्रिया स्टार्ट होने की जो संभावनी तित्य है वो जनवरी के महीने में हो सकती है दिसंबर में बहुत कम चांस है कि यह उत्तर कोई सना के मिलती रहेंगी जैने तो